दोस्तों नमस्कार, मैं हूं देवेश। दोस्तों जैसा कि आपके ध्यान में होगा, बातचीत चल रही थी कि हिंदुस्तान एयरोनॉटिक्स लिमिटेड और फ्रेंच कंपनी सैफरन मिलके भारत में हेलीकॉप्टर का इंजन बनाएंगी। तब जो संभावना प्रकट हुई थी वह अब बदल गई है सहमति में। दोनों देशों ने मिलकर एग्रीमेंट कर लिया है फुल एंड फाइनल। दोनों कंपनियां मिलकर अब बनाएंगी एक नई कंपनी जो कि भारत में करेगी हेलीकॉप्टर इंजन का उत्पादन। एक और एक मिलकर यह कंपनियां दो नहीं बनाएंगी, ग्यारह बनाएंगी। अभी तक भारत जो हेलीकॉप्टर इंजन का इंपोर्ट करता था वह यकायक बन जाएगा एक्सपोर्टर। अब दोस्तों यह जो इंजन बनाए जाएंगे वो जिस हेलीकॉप्टर में लगेंगे उसका भी तो हम एक्सपोर्ट कर सकते हैं। वह हेलीकॉप्टर डायरेक्टली कॉम्पीट करेगा रशियन एम आई सेवनटीन हेलीकॉप्टर के साथ। रशियन एम आई सेवनटीन हेलीकॉप्टर दुनिया की 40 एयरफोर्स के द्वारा इस्तेमाल किया जाता है। कुल मिलाकर जो नया हेलीकॉप्टर HAL बनाएगी उसकी दुनिया भर में भारी डिमांड होगी। इस प्रकार न सिर्फ हम हेलीकॉप्टर इंजन के इंपोर्टर से एक्सपोर्टर बने हैं, बल्कि हम हेलीकॉप्टर के भी इंपोर्टर से एक्सपोर्टर बन गए। दशकों से हम रूस से हेलीकॉप्टर खरीदते आए हैं, आज हम रूस के बराबर खड़ा होकर दुनिया में हेलीकॉप्टर बेचेंगे। रूस हमारा दोस्त है, दोस्ती में और मजा आएगा जब दोनों मिलकर साथ जो है कॉम्पीट करेंगे, जिसका हेलीकॉप्टर बढ़िया होगा उसी का बिकेगा। अब दोस्तों जब भी कभी हथियारों की बातचीत होती थी तो पता चलता था कि हम दुनिया में सबसे बड़े इंपोर्टर हैं। हमारे माथे पर यह कलंक लगा हुआ था, इस कलंक को धोना चाहिए, ऐसा आपका आग्रह रहा है हमेशा से। लेकिन आपके आग्रह पर अमल किया मोदी सरकार ने, परिणाम आपके सामने है। भारत ने कर दिया है पिछले वित्तीय वर्ष में तेरह हजार करोड़ से भी अधिक का Defence export. यह Defence export जो भारत ने किया है उसमें सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि जो सरकारी कंपनियां हैं उनका हिस्सा बढ़ा है एक्सपोर्ट में, दस परसेंट से बढ़कर तीस परसेंट हो गया है सरकारी कंपनियों का हिस्सा। दोस्तों जरा याद कीजिए, कुछ सालों पहले इन्हीं सरकारी कंपनियों को दिन रात गालियां दी जाती हैं, तुम्हें हथियार बनाना नहीं आता, डिलीवरी देना नहीं आता, डिलीवरी करते हो तो उसमें डिले करते हो, डिलीवरी हो जाती है तो आपके इक्विपमेंट चलते नहीं है। इसी तरह की खबरों से अखबार भरे पड़े रहते थे। आज वही कंपनियां दुनिया को एक्सपोर्ट कर रही हैं और सीना तान के एक्सपोर्ट कर रही हैं। अब दोस्तों यह सब क्यों हो रहा है? कारण यह है कि जब देश के नेतृत्व ने भारतीय कंपनियों में भरोसा दिखाया तभी जाके दुनिया ने भारतीय कंपनियों में भरोसा दिखाया, उनसे हथियार खरीदना चालू किए। आज America, Middle East, South Asia, East Asia चारों तरफ भारतीय हथियार बिक रहे हैं। यह क्यों हो रहा है? क्योंकि आपने समय से आगे सोचकर समय से पहले मांग की थी। आज जो परिणाम आए हैं वह और कुछ नहीं, आपकी मांग की महिमा है। अब दोस्तों आपकी मंशा के अनुसार भारत डिफेंस इक्विपमेंट के मामले में बन रहा है आत्मनिर्भर। लेकिन आज आप जरा सोचिए, आप कब तक निवेश के मामले में mutual fund, bank, broker, agent, TV, YouTube, Telegram, Instagram, Facebook पर निर्भर बने रहेंगे? यदि आप निर्भर रहेंगे तो आप चाहे माने अथवा ना माने, आपका शोषण ऑलरेडी हो रहा है। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है लिंक, उस पर क्लिक करके इसलिए बन जाइए आत्मनिर्भर इन्वेस्टर। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। जय श्री राम।